क्लिए आइज पॉल्म करते हैं क्वेशन क्या कहता है out of 4 numbers the average of first three is 16 and that of last three is 15 if the last number is 20 then the first number is क्या कह रहा है कि 4 number है जिनमें से 3 number first three numbers का जो average दे राखा है वो है 16, last के 3 numbers का average दे रखा है 15 और हमसे question में ये भी बता रखा है कि जो last number है, वो कितना है, वो है 20, तो कहता है question में कि आप first number बताइए कि क्या होगा, तो हम अगर मांग लें कि चार numbers है A, B, C और D, जिसमें D की value हमें दे रखा है कितना, 20 दे रखा है, तो first 3 का जो average है, वो कितना है, A plus B plus C का जो average है, वो कितना है, वो है 16, it means अगर हमें sum find out करना हो, A plus B plus C का, वो कितना आ जाएगा, A plus B plus C, that is equal to 16 into 3, that is equal to 48, ठीक है, इसी तरीके से, अगर हम इन 3 numbers का, last 3 numbers का average निकालें, तो B plus C plus D, divide by 3, that is equal to कितना हो जाएगा, question में कितना दे रहाएगा, 15 दे रहाएगा, it means कि B plus C plus D का जो sum आएगा, वो कितना आजाएगा, 15 into 3, that is equal to 45, और अगर हम इस D की value यहाँ put कर दें, तो B plus C plus 20, that is equal to 45, it means कि B plus C की जो value निकल के आएगी, यह इधर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, minus हो जाएगा, तो 45 minus 20 कितना हो जाएगा, 25 आजाएगा, तो B plus C की जो value निकल के आ रही है, वो कितनी आ रही है, 25 आ रही है, ठीक है, अब हमें क्या पूछ रहा था, first number क्या है, हमें अगर B plus C की value पता है, ठीक है, तो हम इस equation में put कर देंगे, तो हमने यहाँ पे क्या value पूट कर देंगे, A plus B plus C कितना है, इस का सम कितना है, 48, 48, B और C की value कितनी है, 25, तो A की value कितनी हो जाएगे, 48 minus 25 that is equal to 23, और option 1, इस question का सही answer, अगर देंगे,